हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों तो यार क्या हाल है? आज की इस वीडियो में हम जैसा कि आप देख रहे हो title different between efficient supply chain and responsive supply chain के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है? तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि भाई इफ़िशिएंट और रिस्पॉन्सिव supply chain होती क्या है, ठीक है? जिन्हें नहीं पता। So efficient supply chain is all about cost leadership ठीक है? यानी कि आप अपनी जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ रही होती है, यानी जो जो इन्वेंट्री या लेट से प्रोडक्ट बनाने की पीछे जो कॉस्ट आ रही है उस कॉस्ट को मिनिमाइज़ किया जाए, ठीक है? अगर एक कंपनी उस कॉस्ट को मिनिमाइज़ करने में कामयाब रहती है तो वो समझे कि उसकी जो supply chain है वो सफिशिएंट है, ठीक है? Efficient sorry efficient supply chain ठीक है? और दूसरा आता है हमारे पास रिस्पॉन्सिव supply chain ठीक है? अब रिस्पॉन्सिव supply chain से मुराद कि वो आ, कितना क्विकली रिस्पॉन्ड कर रही है कस्टमर को, ठीक है? यानी कि कस्टमर को जब भी डिमांड हुई प्रोडक्ट की तो कितना क्विकली उसके पास प्रोडक्ट पहुंच जा रहा है, ठीक है? So responsive supply chain is all about speed and flexibility ठीक है? फ्लेक्सिबिलिटी इसीलिए क्योंकि रिस्पॉन्सिव supply chain में आपके पास अब आप जो है अनसर्टेनिटी यानी कि जो सप्लाई अनसर्टेनिटी है और डिमांड अनसर्टेनिटी है उसको आप मैच कर सकते हो, ठीक है? यानी कि अगर आप डिमांड अनसर्टेनिटी है तो आप अपनी प्रोडक्शन बढ़ा सकते हो। अगर डिमांड बढ़ गई, जैसे डिमांड बढ़ गई तो आप अपनी प्रोडक्शन भी बढ़ा सकते हो रिस्पॉन्सिव supply chain में, और डिमांड के घटने से आप अपनी प्रोडक्शन घटा भी सकते हो, ठीक है? जबकि efficient supply chain में आप अपनी प्रोडक्शन कम ज़्यादा नहीं कर सकते हो, ठीक है? वो फुल कैपेसिटी पे काम कर रही होती है, क्योंकि अगर आपने कम ज़्यादा की तो आपको ये एक्सपेंसिव पड़ेगा। और एफिशिएंट में हम देखते हैं कि कम से कम कॉस्ट लगे हमें प्रोडक्ट बनाने पे, ठीक है? So let start with the differentiation कि इनमें और ज़्यादा डिफ्रेंसिएशन क्या क्या हो सकते हैं, ठीक है? तो पहला डिफ्रेंसिएशन है प्राइमरी गोल्स, ठीक है? The primary goals of efficient supply chain is to lower the cost of supply chain, ठीक है? यानी कि supply chain में जितनी भी कॉस्ट लग रही है, ट्रैवलिंग की कॉस्ट, वेयर हाउसिंग की कॉस्ट और मैन्युफैक्चरिंग की कॉस्ट, सप्लायर्स की कॉस्ट, ठीक है? तो ये जितनी भी कॉस्ट है इन सबको मिनिमाइज़ किया जाए, ठीक है? तो इफ़िशिएंट अगर कोई कंपनी efficient supply chain के थ्रू चल रही है तो वो जो है इन सब सारी कॉस्ट को मिनिमाइज़ करेगी, ठीक है? अपनी पूरी supply chain throughout the supplier chain supply chain वो पूरी कॉस्ट को मिनिमाइज़ करेगी। अगर एक कंपनी जो रिस्पॉन्सिव supply chain वाला बिहेवियर अपना रही है तो the primary goal is speed and flexibility and response quickly. तो उनका प्राइमरी गोल होगा कि भले कॉस्ट कितनी भी आए लेकिन हमें अपनी speed, responsiveness, customer responsiveness, feedback को फीड फॉरवर्ड में कन्वर्ट करना और क्विकली रिस्पॉन्ड करना, क्विकली एक्ट करना।
उनका ये गोल होगा, ठीक है? प्राइमरी गोल यही होगा कि वो क्विकली एक्ट करें, ठीक है? स्पीड दिखाएँ फ्लेक्सिबिलिटी उनमें अनसर्टेन डिमांड को मैच करें अनसर्टेन सप्लाई को मैच करके दिखाएँ, ठीक है? So that is responsive supply chain अब इफिशिएंट supply chain company उस सूरत में करती है जब उसका जो प्रोडक्ट है वो मैच्योर हो जाता है, ठीक है? यानी कि एक प्रोडक्ट है वो जो मार्केट में न्यूली इंट्रोड्यूस हुआ, फिर वो ग्रोथ हुआ, ठीक है? उसके बाद वो ग्रो होकर मेच्योर हो गया, लेकिन यानी कि अब हर कोई यूज़ करता है उसे। तो उस टाइम पे वो जो कंपनी है उसे इफ़िशिएंट supply chain पे आ जाएगी कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है? अब रिस्पॉन्सिव supply chain company उस वक्त यूज़ करती है जिस वक्त प्रोडक्ट जो है वो न्यूली इंट्रोड्यूस्ड हुआ हो, ठीक है? अब उस प्रोडक्ट को ज़ाहिर सी बात है कस्टमर के दिमाग में उस प्रोडक्ट का परसेप्शन बिठाना, उस प्रोडक्ट की पोजिशनिंग करना, ठीक है? तो इन सब चीज़ों में वो रिस्पॉन्सिव का सहारा लेती है रिस्पॉन्सिव supply chain का, ठीक है? ताकि वो जो प्रोडक्ट है उसकी ग्रोथ हो, ठीक है? फिर जब ग्रो हो जाता है तो फिर वो इफ़िशिएंट इफ़िशिएंसी पे कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है? अब दूसरा है हमारा प्रोडक्ट डिज़ाइन स्ट्रेटजी। अब अगर कोई भी प्रोडक्ट की, अब ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने, जैसे मैंने बताया कि न्यूली प्रोडक्ट हो तो वो सफिशिएंट रहे, हो सकता है कि वो सॉरी न्यूली प्रोडक्ट हो तो वो रिस्पॉन्सिव रहे, हो सकता है कि वो क्या कहते हैं, अपनी इफ़िशिएंट ही रह सकती है अगर प्रोडक्ट ज़्यादा कन्वीनियंट कन्वीनियंट प्रोडक्ट हुआ तो, ठीक है? अब इफ़िशिएंट supply chain में ये होता है कि maximise performance at a minimum cost, ठीक है? यहाँ पे परफॉर्मेंस वो मैक्सिमाइज़ कर लेते हैं, यानी कि मैं, यानी कि वो वो आ, क्या कहते हैं, अपना फुल कैपेसिटी पे प्रोडक्शन करते हैं, ठीक है? यानी कि जितनी उनकी पोटेंशियल है प्रोडक्शन करने की, उतनी पोटेंशियल पे वो वर्क करते हैं, ठीक है? मैक्सिमाइज़ करते हैं अपनी परफॉर्मेंस को और वो कॉस्ट को हमेशा मिनिमाइज़ करने की कोशिश करते हैं efficient supply chain में जब आ, काम हो रहा होता है, ठीक है? और रिस्पॉन्सिव supply chain में क्रिएट मॉड्यूलरिटी, ठीक है? मॉड्यूलरिटी को कहते हैं कि जो प्रोडक्ट होता है उसको पीसेस में बनाना, ठीक है? यानी कि फिर बाद में वो असेंबल हो जाए, जैसे फर्नीचर वगैरह आता है तो वो पीसेस में आता है ना, फिर बाद में हम घर जाके उसको असेंबल कर लेते हैं, ठीक है, अपनी मर्ज़ी से। तो मॉड्यूलरिटी का मतलब ये कि हम वो जिस तरह जिस तरह नहीं पजल्स होता है, पजल पीसेस में आता है, फिर उसको हम अरेंज करते हैं, तो उस चीज़ को हम मॉड्यूलरिटी कहते हैं, ठीक है। To allow postponement, postponement point होता है जहाँ पे अगर आपको पता हो कि पुश और पुल जो supply chain होती है, पुश पुल में हम सॉरी पुश में हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन कर रहे होते हैं और मार्केट पेनिट्रेशन की तरफ जा रहे होते हैं, ठीक है। और पुल में हम जो है कस्टमर ऑर्डर की इंतज़ार करते हैं कि कस्टमर ऑर्डर देगा तो उसके बाद supply chain का प्रोसेस स्टार्ट होगा। और पुश में हम जो है वो डिमांड की फोरकास्टेड करके, डिमांड को फोरकास्ट करके, डिमांड को प्रेडिक्ट करके और उस बेसिस पे हम अपनी supply chain पे काम कर रहे होते हैं और उस हिसाब से भी हम प्रोडक्शन कर रहे होते हैं या supply chain को मोमेंटम में लेकर आ रहे होते हैं, ठीक है, यानी कि मूवमेंट में, ठीक है। supply chain मतलब हो रही होती है और वो जो है वो उसकी वो फ्लोट हो रही होती है supply chain, मतलब supply chain घूम रही होती है और हम किसकी बेसिस पे? डिमांड की प्रोडक्शन की बेसिस पे। और, और लेकिन पुल में हम क्या करते हैं? पुल में हम ऑर्डर का वेट करते हैं। जब कस्टमर ऑर्डर देता है तभी supply chain ये फ्लक्चुएट करती है या इस्तेमाल में आती है, ठीक है। यानी कि यूज़ होती है supply chain का पूरा प्रोसेस होता है, ठीक है। तो मैं काफ़ी मैंने आ, हो सक उम्मीद करता हूँ कि मैंने काफ़ी इसको आसानी से एक्सप्लेन किया हो, ठीक है। अब पोस्टपोनमेंट वो पॉइंट होता है जहाँ पे कंपनी क्या करती है, जहाँ पे कंपनी पहले जो प्रोडक्शन और जितनी भी supply chain है ना, आधी से ज़्यादा supply chain को पुश पे रख रही होती है और फिर आखिरी स्टेज पे ना वो पुल पे कर देती है। आप लग आप मुझे अंदाज़ा है कि आपको समझ में नहीं आया होगा तो मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ, ठीक है। अब क्या हो, जैसे टैंक की एग्जांपल लेते हैं। अब टैंक के ना जितने भी है ना, आपको पता होगा टैंक के मल्टीपल फ्लेवर्स होते हैं, ठीक है, ऑरेंज, मैंगो, पाइनएप्पल, ठीक है, काफ़ी फ्लेवर हैं टैंक के। तो क्या होता है, पाउडर वाली, मतलब पाउडर वाली ड्रिंक के हम पाउडर डालते हैं, फिर पानी डालते हैं, फिर उसके बाद वो ड्रिंक बन जाती है, फिर हम उसे पीते हैं, ठीक है। तो वो क्या होता है कि जितना भी पाउडर बनाने का प्रोसेस है ना, वो सारा होता है, सा, मतलब सारा होता रहता है पुश पुश फैक्टर पे, ठीक है। उस पूरे पाउडर बनाने प्रोसेस को वो लोग पुश पे रखते हैं। फिर कि एक ऐसा पॉइंट आता है जहाँ पे फ्लेवर ऐड करने होते हैं, ठीक है। फ्लेवर ऐड करने होते हैं ना, तो उस पॉइंट पे वो पुल पे शिफ्ट हो जाते हैं। फिर वो देखते हैं कि क्या कहते हैं, कितने लोग कितने और, और क्या कहते हैं, कितने कौन से फ्लेवर के ऑर्डर ज़्यादा आ रहे हैं, फिर वो फ्लेवर उस वो ज़्यादा बनाते हैं, ठीक है। तो ये होता है पोस्टपोनमेंट पॉइंट, जहाँ पे वो जितना भी पाउडर को रोक देते हैं, फिर ऑर्डर को देखते हैं कि भाई कितने ऑर्डर आ रहे हैं, ठीक है। पाउडर जिस पाउडर किस हिसाब से बनाएंगे, पाउडर इस हिसाब से बनाएंगे कि भाई डिमांड की कितनी प्रोडक्शन है, कितनी डिमांड हमारे जो टैंक की मार्केट में है, ठीक है। फिर उसके बाद जब वो बन जाएगा तो उसको रोक देंगे एक स्टेज पे, उस स्टेज को हम कहेंगे पोस्टपोनमेंट पॉइंट, जहाँ पे उन्हें फ्लेवर ऐड करने हैं, ठीक है। फिर जब वो फिर देखेंगे ऑर्डर कितने फ्लेवर्स के आ रहे हैं, अगर ऑरेंज का ऑर्डर ज़्यादा आ रहा है तो फिर वो ज़्यादा ऑरेंज वाले फ्लेवर बनाएंगे, ठीक है। तो उस पॉइंट को बेसिकली उस डिले जो वो जो पॉइंट जहाँ पे डिले हो रही है हमारी प्रोडक्शन, उस पॉइंट को हम कहते हैं पोस्टपोनमेंट पॉइंट, ठीक है, यानी ये पोस्टपोन कर देना प्रोडक्शन को। Of product differentiation by that we can achieve economies of scale, ठीक है। और इस तरह हम जो है डिफरेंट प्रोडक्ट बना सकते हैं और बआसानी से बना सकते हैं, ठीक है। और, और इसी तरह हम जो है इसमें रिस्पॉन्सिव supply chain में इकोनॉमीज ऑफ स्केल अचीव कर लेते हैं। इकोनॉमीज ऑफ स्केल क्या होता है कि जब आप मास प्रोडक्शन करते हो तो आपको जो आपकी जो कॉस्ट है वो per unit per unit cost of production, per unit यानी कि एक यूनिट एक प्रोडक्ट बनाने का कॉस्ट जो आती है वो अब कम हो जाती है, ठीक है। Per unit cost of production कम हो जाती है, ठीक है। अब प्राइसिंग स्ट्रेटजी, अब efficient supply chain lower margin because price is the prime customer driven, higher margin because price is not a prime customer driven, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, मार्जिन लो होते हैं। मार्जिन लो होना यानी कि जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है और उसमें से जो हमारा सेल्स हुई हैं। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में हम, आपने अकाउंटिंग में क्या होगा, अगर आपने कभी अकाउंटिंग पढ़ी है तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में जब हम अपनी इंटायर जो सेल्स हैं, उस अपनी सॉरी सेल्स से हम कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जब लेस करते हैं तो हमारे पास एक ग्रॉस प्रॉफिट आ जाता है, ठीक है। तो वही हमारा प्रॉफिट मार्जिन है, ठीक है। प्रॉफिट मार्जिन होने यानी कि उसके ऊपर मार्कअप कितना रखना है, एक प्रोडक्ट के ऊपर मार्कअप कितना रखा, रखना है, ठीक है। फॉर एग्जांपल एक प्रोडक्ट है वो मुझे कुछ हंड्रेड रुपीज़ में उसकी कॉस्ट आई मुझे बनाने में, उसको इलेक्ट्रिक बिजली यूटिलिटीज़ वगैरह सब कुछ आ, मिलाकर, ठीक है, मशीनरी लेबर वगैरह सब मिलाकर मुझे उसके ऊपर कॉस्ट आई सौ रुपये, ठीक है। अब मार्केट में कोई और बंदा है, क्या कहते हैं उसको जो है कॉस्ट मुझसे थोड़ी ज़्यादा है, एक सौ बीस की आई, ठीक है, और वो कितने का बेच रहा है, एक सौ पचास का बेच रहा है या एक सौ साठ का या अस्सी का बेच रहा है, ठीक है। लेकिन मैं कितने का बेच रहा हूँ, मैं खाली उस, मुझे सौ रुपये आई, मैं खाली एक सौ बीस का बेच रहा हूँ, यानी कि मेरा मार्जिन काफ़ी लो है। मैं इतना ज़्यादा मार्कअप नहीं रख रहा, मैं इसलिए नहीं रख रहा ताकि मार्केट पेनिट्रेट कर जाए, ठीक है, मार्केट के अंदर मेरा प्रोडक्ट घुस जाए और, और हर बंदा जो है मेरे प्रोडक्ट ख़रीदना शुरू कर दे, ठीक है, जिसकी वजह से मैं मार्कअप नहीं रख रहा ताकि अगर प्रोडक्ट चीप होगा तो सब खरीदेंगे। तो यहाँ पर क्या होते हैं, मार्केट के जो मार्जिन्स लगे हुए होते हैं प्रोडक्ट के ऊपर जो मार्जिन लगे हुए होते हैं, जहाँ जिस मार्जिन पे कंपनी कमा रही होती है वो लो होते हैं काफ़ी, ठीक है। और रिस्पॉन्सिव supply chain में higher margin because price is not a prime customer driven, ठीक है। यहाँ मार्जिन हायर होते हैं क्योंकि प्राइस वो फैक्टर नहीं है जो कस्टमर लेकर आएगी। क्या लेकर आएगी, हमारी स्पीड एंड फ्लेक्सिबिलिटी, ठीक है, हमारी रिस्पॉन्सिवनेस और हमारी क्वालिटी। यहाँ पर quality, responsiveness, speed and flexibility जो है वो प्राइम ड्रिवन होते हैं, ठीक है, ड्राइवर होते हैं कस्टमर को लेकर आने के लिए। और जबकि इफ़िशिएंट में प्राइस होती है, ठीक है, प्राइस, प्राइस और कॉस्ट को मिला कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है। कॉस्ट मतलब जितनी कॉस्ट आई हम, हम हमको एक प्रोडक्ट बनाने में, ठीक है, प्राइस यानी कि वो जो प्रोडक्ट जितने में बिक रहा है वो प्राइस है, ठीक है। तो मैनी काफ़ी लोग जो है वो कंफ्यूज कर लेते हैं इन दो चीज़ों को, ठीक है, कॉस्ट और प्राइस को। अब मैन्युफैक्चरिंग स्ट्रेटजी, मैन्युफैक्चरिंग स्ट्रेटजी में Efficient supply chain में uh, क्या होता है कि लोअर कॉस्ट थ्रू हायर यूटिलाइजेशन, ठीक है, लोअर कॉस्ट आती है लेकिन यूटिलाइजेशन उसकी हाई होती है। अब यूटिलाइजेशन का मतलब कि उसको फुल कैपेसिटी में रन करना, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल मैं आपको समझाता हूँ कि मैक्सिमम कैपेसिटी है एक, एक कंपनी, एक फैक्ट्री की मैक्सिमम कैपेसिटी के वन टेन थाउजेंड यूनिट्स बना सकती है। तो उसने क्या किया, उसने उसकी जो एक्चुअल प्रोडक्शन हुई वो भी टेन थाउजेंड यूनिट की हुई, यानी कि उसने हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज किया, ठीक है। अब दूसरी कंपनी है, उसकी भी मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी है, यानी कि कितनी कैपेसिटी में बना सकती है, कितनी प्रोडक्शन कर सकती है, वो दस हज़ार प्रोडक्शन कर सकती है। लेकिन उसने कितनी प्रोडक्शन की, उसने आठ हज़ार से प्रोडक्शन की, यानी कि कितनी यूटिलाइजेशन हुई, एटी परसेंट यूटिलाइजेशन हुई, ठीक है।
तो इसका मतलब कि वो जो हंड्रेड परसेंट यूटिलाइजेशन पे काम कर रही होती है efficient supply chain hundred percent utilization पे काम कर रही होती है। अब responsive supply chain maintain buffer inventory to deal with demand and supply uncertainty ठीक है, अब ये जो है, ये मैक्सिमम कैपेसिटी पे काम नहीं कर रहे होते हैं, ठीक है? ये eight percent nine percent seven percent पे काम कर रहे होते हैं, ठीक है? और इनके पास जो है अपवर्ड फ्लेक्सिबिलिटी होती है और लोअर फ्लेक्सिबिलिटी होती है और ये मेंटेन करके रखते हैं बफर इन्वेंट्री को, ठीक है? बफर इन्वेंट्री यानी कि एक्स्ट्रा इन्वेंट्री भी वो मेंटेन करके रखते हैं ताकि अगर ज़रूरत पड़ने पर वो वो उसे यूज़ कर सकें, ठीक है? ताकि अनसर्टेन डिमांड या सप्लाई मीट हो सके, ठीक है? यानी कि जो मार्केट में फॉर एग्जांपल डिमांड बढ़ गई, ठीक है? अनसर्टेनिटी यानी का मतलब कि एक्चुअल डिमांड से मैच ना करे, ठीक है? तो डिमांड बढ़ गई मार्केट में। अब जो बढ़ी के बढ़ गई है डिमांड उसको किस तरह टैकल करें? क्योंकि प्रोडक्ट तो हमारे पास समझे एटी यूनिट्स हैं बाहर हंड्रेड बंदे हैं, उनको ये प्रोडक्ट चाहिए, ठीक है? तो अगर हर बंदा एक ही ख़रीदेगा तो एटी बंदे ही ख़रीद सकेंगे। तो इसके लिए हम बफर इन्वेंट्री रखते हैं कि जब भी ऐसी सूरत हो कि बंदे ज़्यादा हों, डिमांड ज़्यादा हो मार्केट में हमारे प्रोडक्ट की, लेकिन हमारे प्रोडक्ट की जो प्रोडक्शन वो कम है तो वो बफर इन्वेंट्री हम बेचते हैं, ठीक है? वो एक्स्ट्रा इन्वेंट्री भी हम निकाल दें ताकि उस उस सूरत हाल के लिए हम एक्स्ट्रा इन्वेंट्री रखते हैं, ठीक है? In in both situation, in uncertain demand situation and in uncertain supply situation, ठीक है? अब इन्वेंट्री स्ट्रेटजी, ठीक है, यहाँ पे minimize inventory to lower the cost because with high inventory we have risk of stuck working capital and opportunity cost. यहाँ पे क्या होता है कि एफिशिएंट supply chain में वो जितनी भी इन्वेंट्री आती है, जितनी भी वो प्रोडक्शन करते हैं, सारी बेच देते हैं, ठीक है, सारी मार्केट में डाल देते हैं, सारी बेच देते हैं और ये इन्वेंट्री को स्टक करके नहीं रखते हैं, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है अगर इन्वेंट्री स्टक हो गई तो उनका वर्किंग कैपिटल स्टक हो जाएगा, ठीक है। वर्किंग कैपिटल किसे कहते हैं? जिस कैपिटल से वो day by day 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 to day जो ऑपरेशंस वगैरह होते हैं, ठीक है, डे टू डे जो ऑपरेशंस होते हैं, डे टू डे इन्वेंट्री वगैरह जो बनने में जो कॉस्ट वगैरह आती है, वो सारा वर्किंग कैपिटल से निकलता है। फिर ये जब सोल्ड हो जाता है तो वर्किंग कैपिटल फिर से आ जाता है, ठीक है। और अपॉर्चुनिटी कॉस्ट यानी कि अब जो जाहिर सी बात है जो इन्वेंट्री स्टक हो गई है, जैसे फॉर एग्जांपल कोरोना जी जो कोरोना पहले जब शुरू में पेंडेमिक जो आया था तो इसमें एक कंपनी है जो कॉफ़ी कॉफ़ी के बीन्स वगैरह बनाती है। अब अब मुझे नहीं पता कि उस कंपनी का एग्जैक्टली नाम क्या था, जेस्कोप या जेस्कोप करके ऐसा कोई नाम था, ठीक है। तो क्या हुआ कि उनकी जो इन्वेंट्री है वो स्टक हो गई, ठीक है। कोरोना आया, वो कॉफ़ी के बीन्स वगैरह बना देते हैं तो क्या कहते हैं, उनकी इन्वेंट्री स्टक हो गई क्योंकि आगे जो है बेसिकली वो फार्म फार्म में कॉफ़ी के बीन्स वगैरह प्रोड्यूस मतलब बेचते थे आगे कंपनीज़ को ताकि वो कॉफ़ी बना सके उनको, ठीक है, मैन्युफैक्चर करके। तो उनके वो सारे स्टक हो गए, उनके पास इतना सारा जो इन्वेंट्री पड़ी रही और वो आगे जाके नहीं सोल्ड हो सकी। तो और फिर क्या हुआ क्योंकि ज़ाहिर सी बात है उन्होंने जो बनाई है अपनी इन्वेंट्री उसको अगर रखे रखना भी तो एक कॉस्ट ही है ना, क्योंकि आपको वेयर हाउसिंग के पैसे देने पड़ते हैं, आपको अदर एक्सपेंसेस वगैरह भी होते हैं, ठीक है। तो आप ये पैसे अगर फॉर एग्जांपल समझे कि आपकी इन्वेंट्री स्टक ना हो तो आप ये पैसे कहीं और भी लगा सकते हैं, ठीक है, कहीं बैंक में रख सकते हैं, तो that is opportunity cost, ठीक है, कि आप जहाँ पर कॉस्ट लगा रहे हैं, जहाँ पर आप पैसा लगा रहे हैं, उसके अलावा अगर आपके पास क्या क्या अल्टरनेटिव है जहाँ पे आप पैसा लगा सकते हैं, ठीक है, सो सो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी यहाँ पे आ जाती है, ठीक है, Efficient supply chain में, जिसकी वजह से वो इन्वेंट्री नहीं रखते हैं और जल्दी से सोल्ड कर देते हैं। अब responsive supply chain maintain buffer inventory to deal with the demand and supply uncertainty, ठीक है, तो ये वही बात कि ये बफर इन्वेंट्री रखते हैं। दूसरा lead time strategy can not be reduce not at the expense of cost, ठीक है। अब लीड टाइम यानी कि कंज्यूमर तक माल पहुंचाने का टाइम, जैसे डोमिनोज है, डोमिनोज बोलता है कि भाई तीस मिनट के अंदर अगर हमने माल नहीं पहुंचाया, पिज़्ज़ा नहीं पहुंचा, तो पिज़्ज़ा आपका फ्री में होगा, यानी कि फ्री में आप खाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है Efficient supply chain में वो देखते हैं कि भाई अगर लीड टाइम रिड्यूस हो सकता है तो ठीक है, अगर नहीं हो सकता तो वो ज़बरदस्त ज़बरदस्ती उसको करेंगे नहीं, वो ज़बरदस्ती नहीं चाहेंगे कि हमारी कॉस्ट बढ़े लीड टाइम को सिर्फ इंक्रीज़ करने की वजह से या सॉरी रिड्यूस करने की वजह से, ठीक है। तो ये हो गई हमारी Efficient supply chain. अब हम आते हैं रिस्पॉन्सिव supply chain में। Lead time must be reduce even if it is costly और एक्सपेंसिव। लीड टाइम यहाँ पर वो रिड्यूस करते हैं, वो चाहते हैं कि हम सबसे पहले रीच करें अपने कस्टमर को, सबसे पहले उसको पकड़ें, अपने कस्टमर को सबसे पहले पकड़ें, तो जिसकी वजह से यहाँ वो लोग लीड टाइम कैसे भी करके रिड्यूस करते हैं। लीड टाइम का मतलब है कंज्यूमर को माल पहुँचाने तक का टाइम, ठीक है, डिलीवरी का टाइम, तो वो इससे काफ़ी रिड्यूस करते हैं। इसे कहते हैं कि हम जल्दी से जल्दी कस्टमर तक माल पहुँचे, जैसे अमेज़ोन करता है, ठीक है। अमेज़ोन ने निकाला था वन डे डिलीवरी, यानी कि जिस दिन ऑर्डर करो उसी उसी शाम को आपके पास डिलीवरी आ जाएगी, ठीक है। One day delivery, two day delivery, इस तरह करके उसने अमेज़ोन ने निकाला था। तो वो अमेज़ोन क्या कर रहा है, अमेज़ोन अमेज़ोन जो है वो रिस्पॉन्सिव supply chain strategy अपना रहा है, ठीक है, क्योंकि उसका लीड टाइम काफ़ी शॉर्ट है, वो जल्दी से जल्दी कस्टमर को अपने रीच कर लेता है, ठीक है। अब आते हैं हमारे पास supplier strategy, select based on the cost and quality. यहाँ पे जो सप्लायर्स कंपनी जो सेलेक्ट करती है, जो Efficient supply chain पे चल रही हैं कंपनीज, वो ये देखती हैं कि हमारे हमें कौन सा सप्लायर कम कॉस्ट में चीज़ें प्रोवाइड कर सकता है और अच्छी क्वालिटी में, ठीक है, वो अच्छी क्वालिटी और कम कॉस्ट देखती हैं। जबकि रिस्पॉन्सिव supply chain देखती है कि कौन सा सप्लायर हमें स्पीड प्रोवाइड कर सकता है, हमें फ्लेक्सिबिलिटी यानी जल्दी से जल्दी हमें सप्लाई दे सकता है, ठीक है, जिस जिस तरह टोयोटा करती है, ठीक है, मतलब जिस तरह टोयोटा के सप्लायर्स करते हैं वो जस्ट इन टाइम डिलीवर करते हैं उनको, यानी कि जैसे ही वो लोग इन्वेंट्री स्टोर नहीं करके रखते रेनी डेज़ के लिए, ठीक है, जैसे इन्वेंट्री की ज़रूरत पड़ती है उस वक्त ही कॉल करते हैं, उसी वक्त ही इन्वेंट्री आ जाती है, यानी कि सप्लाई जो जो क्या कहते हैं इन्वेंट्री इन अ सेंस के जो एक कार के बना कार को बनाने के लिए जो स्पेयर पार्ट्स वगैरह चाहिए होते हैं, ठीक है, वो वो सप्लायर्स उनको प्रोवाइड करते हैं। वो जैसे ही कॉल करते हैं सप्लायर्स आके उनको प्रोवाइड करके जाते हैं, ठीक है। तो इसको इसको हम बोलते हैं जस्ट इन टाइम डिलीवरी, ठीक है। सो ये स्पीड को देखते हैं, ये फ्लेक्सिबिलिटी को देखते हैं कि भाई हमें फ्लेक्सिबिलिटी अपवर्ड डाउनवर्ड बहुत फ्लेक्सिबिलिटी के प्रोवाइड कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं सप्लायर्स, और रिलायबिलिटी रिलायबल है, हमें जो हमें जो माल मिला है वो रिलायबल है या नहीं है, या जो ये जो सप्लायर्स हैं वो रिलायबल हैं या नहीं है, ठीक है। और क्वालिटी को देखते हैं कि जो माल प्रोवाइड कर रहे हैं उसकी क्वालिटी कैसी है, क्या वो स्टैंडर्ड्स को मैच कर पा रहा है, क्या वो बेंच मार्क कर पा रहा है, नहीं कर पा रहा है, ठीक है। So that is it and we have covered the difference between the uh, efficient supply chain and responsive supply chain. Have a great day, take care and Allah Hafiz. Thank you very much for watching this video.